हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे वोकेशनल के जो कोर्स होता है, जो एक पेपर होता है उसके लिए बात करेंगे। जो वोकेशनल पेपर होता है बीएससी और जो बच्चे बीएससी या बीए या बीकॉम फोर्थ सेमेस्टर में होंगे और उनको एक पेपर देना होता है। जब से नई एजुकेशन पॉलिसी आई है तो वहाँ पे आपको एक देना होता है और उसको आपको पास करना होता है। तो आज हम लोग उसमें हंड्रेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे और उसके बारे में थोड़ा कुछ बातें जानेंगे कि जो हमारे पास ये Physical Education and Yoga का जो पेपर है फिजिकल, उसके बारे में हर एक एक चीज़ को पेपर किस तरीके से आएगा, कि आपको कितना नंबर मिनिमम लेके आना होगा और पेपर किस लैंग्वेज में आएगा, इस सब से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होंगी उसको हम लोग आज इस वीडियो में समझेंगे। Then उसके बाद हम लोग हंड्रेड क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, जो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में आए हुए हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ पे फोर्थ सेमेस्टर का पेपर हो रहा है वहाँ वहाँ आपको ये वाला पेपर देखने को मिल रहा है। तो वह जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट उसको हम लोग एक एक करके समझते हैं। देखिए, सबसे पहली बात यहाँ पे देखते हैं हम लोग इसमें कि यहाँ पे जो ये पेपर होगा ये सेवेंटी फाइव मार्क्स का आएगा, ठीक है, सेवेंटी फाइव मार्क्स का। और सेवेंटी फाइव यानी कि और जो पेपर होगा वो एमसीक्यू टाइप होगा, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी अपने तरीके से अलग-अलग करवाती है। तो जैसे जो आजमगढ़ यूनिवर्सिटी है, महाराजा सुहेलदेव स्टेट यूनिवर्सिटी, उसके अकॉर्डिंग जो ये पेपर होगा वो एमसीक्यू टाइप होगा। तो एक बात क्लियर हो गई कि क्योंकि बहुत सारा डाउट था कि पेपर थ्योरेटिकल होगा या एमसीक्यू टाइप होगा, तो यहाँ पे एकदम क्लियर है कि पेपर एमसीक्यू टाइप होगा। अब देखें जो पेपर होगा उसमें सेवेंटी फाइव मार्क्स का होगा, यानी सेवेंटी फाइव मार्क्स का यानी सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आएंगे। जो क्वेश्चन होगा वो बाईलिंगुअल होगा। ये बाईलिंगुअल का मतलब होता है कि पेपर दो लैंग्वेज में आएगा, एक इंग्लिश और दूसरा हिंदी। यानी पहला क्वेश्चन अगर आपको इंग्लिश में लिखा होगा तो उसका आपको ऑप्शन में हिंदी वाला भी वर्जन लिखा होगा, आपको जो भी करना है आप उस अकॉर्डिंग कर सकते हैं। बात क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे अब अगली बात करें इसमें, तो इसमें अगली बात यह है कि हम लोग को कितना नंबर लेके आना होगा, क्योंकि आप इसको पास करना होगा। अगर आप इसको पास नहीं, जो भी स्टूडेंट इसको पास नहीं कर पाएगा तो उसको आ, उसको तो नेक्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन मिल जाएगा, लेकिन वो फिर भी बैक पेपर दे के उसको कवर करना पड़ेगा। जब तक बैक पेपर दे के कवर नहीं करेगा तब तक उसका बीएससी फाइनल नहीं माना जाएगा, बीएससी उसका पूरा नहीं माना जाएगा। क्लियर है। तो तो इस तरीके से आपको हर हाल में पास करना होगा। और पास करने के लिए कितना नंबर आपको चाहिए, तो इस पर देखें तो आपको फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट आपको लेके आना होगा। अगर आप सेवेंटी फाइव मार्क्स का निकालें, सेवेंटी फाइव मार्क्स का फोर्टी परसेंट निकालेंगे तो आपको लगभग आएगा ये थर्टी नंबर, यानी आपको थर्टी मार्क्स लेके आना पड़ेगा। आप थर्टी मार्क्स लेके आएंगे तो यानी कि आपको फोर्टी परसेंट लेके आना होगा। जब आप फोर्टी परसेंट पाएंगे तभी आप पास होंगे। और फोर्टी परसेंट का मैंने कहा कि तीस मार्क्स आपको लेके आना पड़ेगा। दूसरी चीज़, इसका जो ट्वेंटी फाइव नंबर है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स है, वो इंटरनल होता है। वो हर एक स्कूल की जिम्मेदारी होती है कि वो अपना किस तरीके से करवाए। जैसे मान लीजिए कि आपका मिड टर्म में होता है तो मिड टर्म के थ्रू वो नंबर मिल जाएगा। अब वो इस कॉलेज है कि कॉलेज डिसाइड करेगा, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी की तरफ से है कि कॉलेज खुद डिसाइड करेगा कि इसका जो पेपर होगा वो इंटरनल वो मिड टर्म होगा या नहीं होगा, तो वो हो सकता है कि उसको अगर अगर by the way mid term होता है इंटरनल जो नंबर है, तो आपको इसका भी फोर्टी परसेंट लेके आना पड़ेगा और इसका फोर्टी परसेंट होता है टेन नंबर। तो आपको यानी इंटरनल में टेन मार्क्स अलग लेके आना पड़ेगा और आपको एक्सटर्नल में आपको थर्टी नंबर अलग से लेके आना पड़ेगा। दूसरी चीज़, इसका जो मार्क्स होगा वो आपके नंबर उसका काउंट नहीं होगा, आपको नंबर इसका नहीं जुड़ेगा। आपने खुद क्लास टेंथ में देखा होगा अपनी मार्कशीट में, क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट में, वहाँ पे आपको एक physical education का कोर्स होता है यूपी बोर्ड में, वहाँ पे उसका आपको नंबर मिल जाता है, लेकिन आपको वो जो टोटल काउंट होता है नंबर उसमें ऐड नहीं होता। तो इस तरीके से यहाँ भी ऐड नहीं होगा, लेकिन आपको बिना पास किए आप बीएससी कंप्लीट नहीं कर सकते, आप आपको बैक पेपर देके कवर करना पड़ेगा। तो इसीलिए आपको हर हाल में आपको चालीस क्वेश्चन पैंतीस क्वेश्चन आपको सही करके आने हैं। तो उसके लिए हम लोग देखें most important question unit wise देख लेंगे, हम लोग इसको दो तीन वीडियो में कवर कर लेंगे ताकि एक साथ भी, फिर उसके बाद आपके पेपर से पहले मैं एक वीडियो बना दूंगा जो ये वन शॉट वीडियो होगी जिसमें आप बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग कवर कर लेंगे। तो चलें, अगर आपको एक एक बात क्लियर हो गई है तो आप आ, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगर कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। चलिए देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको केमिस्ट्री से related video, most important video आप अपने दोस्तों से पूछ लीजिएगा तो यहाँ पे हर एक चीज़ की वीडियो मिलती है, आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए एक एक क्वेश्चन को देखते हैं और उसको ऑप्शन को भी चेक करते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है, पहला क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा का वह भाग है जिसके अंतर्गत शारीरिक गतिविधियों द्वारा व्यक्ति का जो प्रशिक्षण उनका व्यक्तिगत तौर पे होता है, उसके लिए हम लोग यहाँ पे, तो यहाँ पे हमारे पास है कि विकास के पूर्ण किया जाता है और ये भाषा की शारीरिक शिक्षा के संबंध में दी जाती है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए है, ए आर वेमैन ने किया था। The physical education is the part of education under which the training and complete the development of a person is done through the physical activities. इसके बारे में जो ये स्टेटमेंट है उसको किस साइंटिस्ट ने दिया था, उसको दिया था ए आर वेमैन ने। तो इस तरीके से अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ें और इसमें हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। देखें अगला क्वेश्चन हमारे पास है, अगला क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा की पर्यायवाची, शारीरिक शिक्षा जो है यानी कि synonyms of physical education are, इसका होता है क्लीननेस का, स्वच्छता का होता है, ये हमारे पास इसकी सिनोनिम्स होती है। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा और इसमें देखें डिटेल से। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र है लगभग, the areas of physical education are about, कितने होते हैं बेटा, एट होते हैं। कितने होते हैं हमारे पास, एट होते हैं। तो ये हमारे पास हो गया तीसरा क्वेश्चन। उसके बाद हम लोग आगे बात करें तो आगे चलें, इसमें हमारे पास है कि शिक्षा के तीन वेरिएबल किसने बताए। जो वेरिएबल होते हैं कि यानी जो शिक्षा के वेरिएबल होते हैं उसे किसने बताए थे, तो उसको डीवी ने कहा था। किसने दिया था हमको, डीवी ने बताया था कि ये हमारे पास ये इसके वेरिएबल होते हैं। चलें अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को हम लोग एक एक करके देखते हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखें इसमें हम लोग, और अगले क्वेश्चन में क्या है कि who has given the three variable of teaching. Teaching के तीन वेरिएबल किसने दिया था? मैंने आपको बताया अभी को कि हमको कि, किसने दिया था तीन वेरिएबल, हमने कहा था डेवी ने दिया था। उसके बाद है हमारे पास the speciality of teaching. Teaching is a, teaching क्या है? टीचिंग एक आर्ट है और एक साइंस है। तो हमारे पास ऑप्शन नंबर सी हमारे पास होगा, is a art and science. उसके बाद है भाषण विधि शारीरिक शिक्षा में उपयुक्त है, तो इसमें हमारे पास ऑप्शन नंबर सी देखें, हमारे पास है शारीरिक शिक्षा के उच्च कक्षाओं के लिए क्या है, भाषण विधि शारीरिक शिक्षा में उपयुक्त है, कि जो, जो आप लेक्चर देते हैं बेसिकली उसके बारे में है। The speech method are suitable for physical education. उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास सातवां क्वेश्चन है, उसको देखा जाए तो जो हमारे पास सेवन क्वेश्चन है उसमें देखिए हमारे पास कि the change in that come in human through the experience of of centred on the physical activity are called physical education, whose statement are this. ये स्टेटमेंट जो हमारे पास है कि जो, आ, जो चेंजेस होते हैं एक्सपीरियंस से सेंटर्ड होते हैं, फिजिकल एक्टिविटी से आते हैं, उसको किसने दिया था? तो उसको हम लोगों ने दिया था कि रोजलैंड कैसिडी ने। किसने दिया था? रोजलैंड कैसिडी ने। उसके बाद हमारे पास है कि शारीरिक शिक्षा उन अनुभव का सामूहिक प्रभाव है जो शारीरिक क्रियाओं द्वारा व्यक्ति को प्राप्त होते हैं। ये जो स्टेटमेंट था इसको किसने दिया था? इसको स्टेटमेंट दिया था डेलबर्ट ओवरट्यूफर ने। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग को एक एक ऑप्शन एक एक क्वेश्चन को चेक करते जाएं और आराम से इसको हम लोग कवर करें। उसके बाद देखें अगला क्वेश्चन हमारे पास है, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ें और क्वेश्चन नंबर नाइन में हम लोग देखें, क्वेश्चन नंबर नाइन में है निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य के अंतर्गत नहीं आता। ठीक है ना, कौन जो Physical Education के जो ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, जो उसके आ, उसमें कौन सा नहीं आता, उसमें आता है हमारे पास सेक्सुअल डेवलपमेंट। ठीक है, तो ये हमारे पास। उसके बाद है कि sport are the mean of, sport क्या होता है बेसिकली, जो स्पोर्ट होता है वो बेसिकली जो इंसान एनजाइटी वगैरह से जो टेंशन में होता है, स्ट्रेस में होता है, उसको रिलीफ करने के लिए वो हम लोग एक स्पोर्ट कोई भी खेल खेलता है तो इंसान को उससे थोड़ा दूर हो जाता है। इसमें ऑप्शन देखा जाए, इसमें ऑप्शन में देखिए हिंदी में चिंता व तनाव से मुक्ति, एनजाइटी एंड स्ट्रेस रिलीफ, तो ये हमारे पास ऑप्शन नंबर बी होगा। उसके बाद है प्रारंभ में मनुष्य की शारीरिक शिक्षा का प्रयोग करता है, जो हमारे पास है in the beginning of man use the physical education. Physical education क्या होता है, इसमें हम लोग रक्षा व भोजन हेतु, फॉर डिफेंस एंड फूड। उसके बाद है शारीरिक शिक्षा आज नौजवान की मूलभूत आवश्यकता है। ये कथन किसने दिया था, ये स्टेटमेंट किसने देखे, जो हमारे पास Physical Education होता है ये किसी भी यूथ के लिए, आजकल की यूथ के लिए जो बेसिक नीड्स होती है उसमें इसको किसने दिया था, इसको इसको दिया था हमारे पास सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन, जो ये एजुकेशन कमीशन 1964 के आसपास आई थी एक कमीशन, इसको इसमें ये बातें बताई गई थी। उसके बाद हम लोग आगे देखें इसमें, आगे इसमें है, किसी ने कहा कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा पद्धति का अभिन्न अंग है जिसके उद्देश्य नागरिक को शारीरिक, मानसिक, संवेदिक और सामाजिक रूप से शारीरिक की गतिविधियों के माध्यम से जो गतिविधियों उनके परिणाम को दृष्टिगत रख के चुना चुनी हुई सक्षम है। तो इसको किसने दिया था? इसको दिया था बचूर ने। एक ये हमारे पास ये एक ऑथर थे या एक फिलासफर थे, उन्होंने दिया था इसके बारे में। उसके बाद हम लोग आगे चलें और एक एक बातों को अपनी क्लियर करें। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ देखा जाए। किसी ने कहा कि शारीरिक क्रियाओं का जो पर केंद्रित का जो अनुभव है, अनुभव अनुभवों द्वारा जो परिवर्तन मानव में आते हैं वो शारीरिक शिक्षा कहलाते हैं। इसको किसने दिया था? इसको दिया था कैसिडी ने। उसके बाद है who says the physical education in the change brought about the my experience centre on the physical activity. ये जो अलग अलग स्टेटमेंट आते हैं वो मैं उसके बारे में थोड़ा सा एक एक बातें क्लियर होती है। उसके बाद हम लोग आगे चलें, आगे है इसमें देखा जाए, अब देखा जाए इसमें कौन से महान दार्शनिक शारीरिक शिक्षा को मानव के विकास के लिए आवश्यक मानते हैं। तो देखें जो फिलासफर होते हैं उसमें कौन कौन से हैं, सोक्रेट है, प्लेटो है, अरस्तु है, सभी जितने भी थे वो सब के सब मानते हैं कि जो हमारे पास है किसी भी physical education में किसी भी इंसान या किसी के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होती है। उसके बाद अगला है बच्चों के लिए, बच्चों के सामाजिक विकास हेतु किन किन गुणों के विकसित होना अनिवार्य है। तो उसके लिए हमारे पास है कि परोपकार होना चाहिए, आज्ञाकारी होना चाहिए, वफादार होना चाहिए। ये सभी कैरेक्टर उसके लिए एक बेस्ट स्टूडेंट के लिए या किसी भी ह्यूमन नॉर्मल इंसान के लिए भी ये सब बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी है। उसके बाद आगे देखा जाए इसमें, आगे देखें तो स्वस्थ शरीर में होने वाली मन की कार्यविधि किस प्रकार की होती है। जो what is the functioning of the mind when the body is healthy. अगर बॉडी हेल्दी है तो उसमें क्या होता है, इजी और श्योर होता है, क्योंकि आस-, आदमी आसानी से कोई काम करता है और किसी भी काम को लेके वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होता। तो इसमें हमारे पास उपयुक्त दोनों, ये दोनों ऑप्शन हो सकते हैं। उसके बाद है शारीरिक शिक्षा में शरीर को किस प्रकार का बनाया जाता है। हाँ, what type of body made by the physical education. Physical education से बॉडी कैसी बनती है, सबल यानी कि स्ट्रांग होती है, शेपली होती है और विगुरस टाइप की होती है, हष्ट यानी कि तंदुरुस्त होती है। उसके बाद उपयुक्त सभी, तो ऑल ऑफ the above होती है, क्योंकि आदमी अगर physical education yoga वगैरह करता है, थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह करता है, तो उससे क्या क्या चीज़ें होती है। उसके बाद हमारे पास है, उसके बाद है the physical education is the importance because, physical education की क्या ज़रूरत पड़ती है, तो उसके लिए हमारे पास है कि इट गिव द एनर्जी, ये इसका ऑप्शन नंबर वन होगा। ये हमको एनर्जी देता है ताकि हमको और आसानी से कोई भी काम करने में हमको आसानी होती है। उसके बाद है हमारे पास शारीरिक शिक्षा का संबंध किस प्रकार है। शारीरिक शिक्षा यानी जो फिर जो, अ, उसके physical education उसका क्या रिलेटेड है, किससे रिलेटेड है, तो उसका रिलेटेड देखो अगर यहाँ पे हमारे पास है कि पीटी, पीटी से आते हैं, जिम्नास्टिक है, ड्रिल से है, ये सब खेल के नाम, ये सब अलग अलग तरीके से हम लोग इसको करते हैं, तो इसमें ऑल ऑफ द अबव। उसके बाद है शारीरिक शिक्षा का क्षेत्र है, शारीरिक शिक्षा किस क्षेत्र में है, पढ़ना, शारीरिक क्रियाएं, भाषण देना, तो हमारे पास क्या होगा, शारीरिक क्रियाएं यानी फिजिकल एक्टिविटीज़ से होगा। उसके बाद आगे चलें, आगे हमारे पास है इसमें कि शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या है, यानी the aim of physical education. Physical education का क्या है, मानसिक विकास, mental development, physical development, social development, सभी डेवलपमेंट इसमें आते हैं। खासकर जो फिजिकल मेंटल दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो हमारे पास फिर अगर फिजिकल और मेंटल है तो सोशल अपने आप हो जाता है। उसके बाद है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा का वह स्वरूप है जो शारीरिक क्रियाओं द्वारा संचालित की जाती है। ये कथन किसने दिया था, ये स्टेटमेंट किसने दिया था, तो इस स्टेटमेंट को हम लोग देखें, इस स्टेटमेंट को दिया था जे एफ विलियम्स ने। कि किसने दिया था, जे एफ विलियम्स ने, इसको ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद आगे चलें, शारीरिक शिक्षा का समग्र शिक्षा का ही एक अंश है, ये स्टेटमेंट किसने दिया था, इस स्टेटमेंट को दिया था हमारे पास शर्मन ने। ये शर्मन का स्टेटमेंट था, शारीरिक शिक्षा एक शिक्षा का लक्ष्य एक समान है, शारीरिक शिक्षा एवं शिक्षा का लक्ष्य एक समान है। इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, राष्ट्र के लिए अच्छे नागरिक तैयार करना, असत्य, उसके बाद दूसरा पता नहीं, इसमें कोई नहीं। भाई शारीरिक शिक्षा है जो टीचिंग एजुकेशन होता है या physical education होता है, ये क्योंकि इसके साथ साथ हम लोग एक अच्छा आदमी, क्योंकि सोशल डेवलपमेंट, मेंटल डेवलपमेंट होता है, तो वो एक हमारे राष्ट्र के लिए, किसी भी देश के लिए आता है। तो ऑप्शन नंबर वन हमारे पास सही है। उसके बाद देखिए शारीरिक शिक्षा सहायक है। शारीरिक शिक्षा क्या है, सहायक है किसका, सहन शक्ति बढ़ाने में, हाँ, व्यक्तिगत निर्माण में, चरित्र निर्माण में उपयुक्त सभी। तो इसमें क्या होगा, ऑल ऑफ द एबव होगा, सभी में होगा, कैरेक्टर बिल्डिंग में, in building the personality, increasing the stamina, इन सभी में आएगा। आज भारत की भगवत गीता का की ही नहीं बल्कि फुटबॉल के मैदान में भी आवश्यकता है। कह रहे लोग कह रहे हैं कि जो भगवत गीता है उसको सिर्फ हम लोग ये नहीं कि बस हम लोग कहीं पे भगवत गीता को पढ़ें, भारत में हर जगह हम फुटबॉल के मैदान में भी भगवत गीता पढ़ना चाहिए। तो ये ऑप्शन दिया, ये बात कही थी विवेकानंद ने, इस चीज़ को बताया था। उसके बाद है शारीरिक शिक्षा की अनौपचारिक क्रिया है, किसकी अनौपचारिक क्रिया है, ये नृत्य, खेल, योगासन, तो ये तो हमारे पास सभी ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद देखें शारीरिक शिक्षा व्यक्ति के किस विकास पर ध्यान देती है, तो मैंने पहले ही कहा था कि मेंटल, सोशल और फिजिकल, तो इसमें भी ऑप्शन नंबर हमारे पास डी आएगा। उसके बाद देखें शारीरिक शिक्षण के द्वारा व्यक्ति का शरीर बनाया जाता है, तो ये क्वेश्चन हो चुका है। उसके बाद खेल का जीवन का एक सिद्धांत है, खेल ही जीवन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे, यानी खेल ही जीवन के सिद्धांत है, तो इसके जो है जॉन डीवी। जॉन डीवी बहुत अच्छे हैं, मतलब कि उन्होंने बेसिकली किस तरीके से बच्चों को पढ़ाना चाहिए उसके बारे में ज़्यादातर स्टेटमेंट जॉन डीवी बहुत इस मामले में बहुत फेमस आदमी थे। उसके बाद देखा जाए हम लोग, अब देखा जाए इसमें लिखा है in which the period did the development Did the development of physical education stop due to the non violence of India? Non violence of India में है जैन एंड बुद्धिस्ट पीरियड में। उसके बाद हमारे पास the physical education is a essential part of health programme body, the above statement view the context of education is. ये किसने दिया था, ये किस कमीशन ने दिया था, क्योंकि बहुत सारे एजुकेशन कमीशन आए थे। क्या था? Physical education is an essential part of health programme. ये हमारे पास सेकेंडरी एजुकेशन कमीशन में, सेकेंडरी एजुकेशन उसका कोठारी है, ये सब बहुत लेट आए थे। शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में किन कार्यक्रमों को शामिल किया जा सकता है, यानी कि जो physical education होती है इसमें किस किस प्रोग्राम को हम इंक्लूड कर सकते हैं। उसमें है सेल्फ डिफेंस एक्टिविटी, उसके बाद है कम्प्लीमेंट्री स्पोर्ट, तो ये दो सभी इसमें आएगा, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग आगे चलें, आगे देखें एक एक स्टेटमेंट को और उसको समझने की कोशिश करें। देखें, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? When the when is international yoga day celebrate? Yoga day को कब सेलिब्रेट किया जाता है? ट्वेंटी फर्स्ट जून को योगा डे सेलिब्रेट किया जाता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि योगा के बारे में है, तो योगा इंटरनेशनल योगा डे ये कब मनाए थे। स्वीडन के किस प्रयास, किस, किसके प्रयासों से शारीरिक शिक्षा का उत्थान हुआ था? स्वीडन में, यानी स्वीडन में किसके वजह से हुआ था? इसमें है सर हेनरिक लिंग ने। ऑप्शन नंबर सी हमारे पास सही है। उसके बाद आगे चलें, आगे देखें, इसमें है कि एक एलीट श्रेष्ठ, यहाँ पे how much the blood does the in the head of elite athlete pump in a minute. कह रहा है कि जो एथलीट होते हैं उनका एक मिनट में कितना ब्लड पंप होता है, तो उसमें हमारे पास होगा ट्वेंटी टू लीटर। कितने लीटर होता है? Twenty two litre. उसके बाद है the experiment experimentalism is a known as, is also known as, जो प्रयोग यानी कि जो बेसिकली आदमी एक्सपेरिमेंट से कोई भी चीज़ सिखाई जा सकती है, सीखी जा सकती है, उसके बारे में आ, हमारे पास है। तो इसको बोलते हैं हम लोग व्यवहारवाद फिलासफी। क्या बोलते हैं? प्रैग्मेटिज्म। क्या बोलते हैं इसको? प्रैग्मेटिज्म। उसके बाद है पैरा ओलंपिक खेलों में चार सिद्धांत कौन से हैं? What were the four principle of the para Olympic games? कौन कौन से हमारे पास है? देखिए इसमें है दृढ़ता यानी perseverance, inspiration, courage and equality. तो उसमें है दृढ़, प्रेरणा स्रोत, साहस और समानता, ये हमारे पास ऑप्शन है। उसके बाद आगे चलें, कह रहा कि भारतीय खेल प्राधिकरण जो होता है, how many different a scheme are being run by the sport authority of India to promote the sport. Sport को प्रमोट करने के लिए इंडियन जो स्पोर्ट अथॉरिटी है उसने कितने तरह की जो स्कीम है वो दिया था, उसमें हमारे पास है सात तरह की स्कीम। कितने तरह की स्कीम दिया है? सात तरह की, ठीक है। तो अब उसके बाद हम लोग ने उसके कह रहा है कि how many eminent sport person are to appointed by the government by the government of India on the rotation on the basis of each zone of sport authority of India including two women sport person if. उसमें कितना हमारे पास होगा? आठ। कितने जोन होते हैं, कितने वो जो एक अथॉरिटी बनी हुई है उसमें कितने लोग हैं? आठ। और कितने सर्कुलर होते हैं? सात सर्कुलर उसमें हैं। उसके बाद है in which Indian women has been selected for the membership of the twenty sixteen of Rio summer Olympic. Rio summer Olympic में कौन गया था? नीता अंबानी गई थी। उसके बाद हमारे पास ट्वेंटी ट्वेंटी टोक्यो ओलंपिक खेलों में शामिल किए गए नए खेलों का नाम बताइए। कौन सा नया खेल था उसमें हमारे पास देखें, स्केट बोर्डिंग और कराटे व बेसबॉल, तो हमारे पास दोनों ऑप्शन हैं, दोनों किए गए थे। उसके बाद हमारे पास है कि प्राचीन ओलंपिक खेलों में अगर एक बॉक्सर रिंग में फाइट के दौरान दूसरे बॉक्सर को मार देता था तो अधिकारियों द्वारा क्या निर्णय किया जाता था? तो इसके बारे में यह है कि वह फाइट हार जाता था, कि अगर उसको मार देंगे तो वो फाइट हार जाएगा, लेकिन अब ऐसा नहीं है, इसको चेंज कर दिया गया है, ठीक है। उसके बाद है हाँ, शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य का क्या लक्ष्य है, शारीरिक शिक्षा का लक्ष्य क्या है, इसमें ऑप्शन नंबर डी होगा, शारीरिक, मेंटल, फिजिकल, ये सब है, इसमें सब है, growth of development, allrounder development सब इसमें आ जाता है। उसके बाद है लर्न बॉडी मास इज, क्या है, लीन बॉडी मास क्या है, तो लीन बॉडी मास क्या होता है हमारे पास, लीन बॉडी मास होता है muscles, bone and lean tissue of the body, यानी मांसपेशी, हड्डी और शरीर की वसाहीन ऊतक, जो जिसमें यानी कि जिसमें फैट वगैरह नहीं होते हैं उसको। उसके बाद है in the view of most of the sociologist sport were first seen as which the type of activities. कह रहा है कि अधिकतर समाज समाज शास्त्रियों के नज़रिए से खेल को, को सर्वप्रथम किस प्रकार की गतिविधियों के रूप में देखा जाता था, ठीक है ना। तो उसको देखा जाता था किस किस तरह से हम लोग वहाँ पे देखा जाता था कि सामाजिक रूप में, कि सामाजिक रूप में वो किस तरीके से उसको दूर करते हैं। उसके बाद हमारे पास आगे है, आगे इसमें है प्लेटो के किसके जनक के रूप में जाना जाता है, जो प्लेटो हैं उसको किस रूप से जाना जाता है, तो प्लेटो को जाना जाता है आदर्शवाद यानी आइडियलिज्म के तौर पे, कि आइडियलिज्म क्या होता है, आइडियलिज्म के बारे में उन्होंने समझाया था कि हर चीज़ एक आइडियल होनी चाहिए। उसके बाद शारीरिक शिक्षा के में प्रत्येक व्यक्ति के मौलिक अधिकारों, जो मौलिक अधिकार होता है किसके चार्टर में निहित है, जो किसके अंडर आता है, तो ये आता है U N E S C O के अंडर में आता है, ठीक है। उसके बाद आगे चलें, अतिरिक्त ऊर्जा सरप्लस एनर्जी का सिद्धांत किसने दिया था, जो एक्सटर्नल एनर्जी होती है, who gave the principle of surplus energy, surplus energy का स्टेटमेंट किसने दिया था, तो इसको हमारे पास दिया था स्पेंसर एंड शीलर ने। किसने दिया था, स्पेंसर एंड शीलर ने दिया था। उसके बाद है कालीन कलानुक्रमिक या हम लोग कहें क्रोनोलॉजिकल एज, ठीक है ना, उसको ये कलानुक्रमिक उम्र, ये बड़ी दिक्कत वाली बात है। इसको इंग्लिश में देखें क्रोनोलॉजिकल एज क्या क्या है, तो जैसे आप जानते होंगे ना कि अमित शाह जी बहुत क्रोनोलॉजी समझाते हैं, तो वही वाली क्रोनोलॉजी उन्हीं वाली है, ठीक है। उसको क्या कि आप कब समझना स्टार्ट कर देते हैं, ये कौन सी एज होती है, तो इस एज को हम कहते हैं वो उम्र जो सालों, महीनों और दिनों से निर्धारित होती है, उसको हम लोग बोलते हैं क्रोनोलॉजिकल एज। उसके कह रहा what is the chronological age हो गई। उसके बाद कह रहा में से कौन सा कह रहा है एस्थेटिक बॉडी टाइप के संबंधित है, which one of the following is related to the aesthetic body types. इसमें हमारे पास क्या होगा, option number D lean, shallow, दुबला, उथला छाती, ठीक है ना। उसके बाद आगे देखा जाए लीन शैलो चेस्ट इसमें आता है। उसके बाद है एंडोमॉर्फ संबंधित होता है। जो एंडोमॉर्फ होता है वो किससे रिलेट करता है? इसमें हमारे पास होता है मोटापा से, कि आदमी जो मोटा होता है उसके। पिकनिक बिल्ड शब्द है, क्या है? Picnic build is related to, किससे रिलेट करता है? छोटा और मोटा से। तो जो जो छोटे छोटे टर्म है ये इस्तेमाल होते हैं फिलासफी में, तो उसके बारे में है। उसके बाद आगे चला जाए, एक्टोमार्फ, जो एक्टोमार्फ संबंधित, जो एक्टोमार्फ होता है वो किससे संबंधित होता है? एक्टोमार्फ संबंधित होता है दुबले और पतले से। उसके बाद हमारा all India council of sport का गठन कब हुआ था? ऑल इंडिया स्पोर्ट का गठन कब हुआ था? स्पोर्ट का गठन होता है 1954 में। ये भी कोई अच्छा क्वेश्चन है, in which year of the all India council of sport was found. उसके बाद जर्मनी का स्कूल ऑफ जिम्नास्टिक की स्थापना की, जर्मनी में स्कूल ऑफ जिम्नास्टिक की स्थापना किसने की थी उसके बारे में है, तो उसको किया था एडोल्फ स्पीज ने। किसने किया था? एडोल्फ स्पीज ने। उसके बाद है आराम के समय खिलाड़ी का हृदय प्रत्येक मिनट में कितनी बार धड़कता है, यानी जब वो रेस्ट करता है उस दौरान कितनी बार वो धड़कता है, तो वो होता है हमारे पास 40 से 60 प्रति मिनट। एक मिनट में वो लगभग 40 से 60 बार धड़कता है। उसके बाद हमारे पास है भारत में भारत को अधिकतर आधुनिक खेलों में किसने अवगत कराया? आधुनिक खेल जो ये मॉडर्न जो स्पोर्ट है उसको किसने करवाया था? उसको करवाया गया था ब्रिटिश सेना ने, क्योंकि ब्रिटिश सेना उस वक्त जो मॉडर्न स्पोर्ट थे उसको खेलती थी, उसको देख के हिंदुस्तानी लोग ज़्यादा खेलते थे उसीलिए। उसके बाद कह रहा है एक एथलीट का हृदय है, ठीक है ना, उसको ये क्या होता है व्यायाम के समय कम कम आ, काम कम करता है और आराम में, ठीक है ना, व्यायाम के समय यानी जब वो एक्सरसाइज करता है तो उसका काम कम करता है, उसके बाद व्यायाम के समय काम कम करता है और अरे क्या इसमें है कि जब वो आ, एक एथलीट का ये जो दिल होता है, हार्ट ऑफ एन एथलीट, वो less work during the exercise most rest, ठीक है ना, जब वो आराम करता है तो ज़्यादा तेज़ी से काम करता है, बाकी वैसे काम करते वक्त उसमें खेलते वक्त या आपको एक्सरसाइज करते वक्त कम होता है। लंबी दूरी के एथलीट धावक के अंदर होता है, जो लंब जो लंबी रोज़ के घोड़े होते हैं, जो लंबा जो ज़्यादा दूर तक दौड़ते हैं, हाँ, उसके लिए उनमें क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो उनमें हमारे पास अधिक मात्रा में लो स्ट्विच फाइबर होना चाहिए, जो हमारे पास यानी जो यानी कि जो आ, उनके अंदर बेसिकली ना वो उसको क्या बोलते हैं, थोड़ा सा वो याद नहीं आ रहा उसको हम लोग, चलिए फिर भी ऑप्शन को देख लें, इसमें सी ऑप्शन हमारे पास सही होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद आगे चले हम लोग, आगे इसमें होगा जब एक बैडमिंटन खिलाड़ी शुरू करता है टेनिस खेलना तो इसका क्या स्थानांतरण प्रभाव पड़ता है। When a badminton player start the playing tennis what is the transfer effect of, कि उसका क्या ट्रांसफ़र पड़ता है, तो उसमें यह होता है वो पॉजिटिव इफेक्ट लेता है, सकारात्मक इफेक्ट पड़ता है। उसके कह रहा है कि यथा The philosophy of realism is the best display in which of the following. वो कह रहा है कि जो रियलिज्म होता है उसको कब अच्छा इफेक्ट पड़ता है, तो उसमें हमारे पास ये होता है जो sound mind in the body, sound body, जो हमारे जो साउंड माइंड जो दिमागी आवाज़ होती है वो उसको उसकी बॉडी में अच्छे से सुन सके, उसके बारे में है। उसके कह रहा है कि अच्छी मांसपेशियाँ टोन अत्यधिक रूप से संबंधित होती हैं, एक अच्छा होता है उसके बारे में है। तो देखें good muscles tones is highly related to a a good, किससे रिलेट करता है, वो रिएक्शन टाइम से करता है कि अगर आप अच्छे से रिएक्ट करते हैं तो यानी कि आपकी जो बॉडी है, जो मसल है वो सही से काम कर रही है, वो आप फिट हैं अगर आप सही टाइम पे रिएक्ट किसी चीज़ को करते हैं। उसके कारण किस प्रक्रिया का, किस प्रक्रिया को अपना हर, हर किसी को अपना कर हर किसी व्यक्ति को अलग किया और पहचाना जा सकता है, ठीक है। By adopting which the process each person can be separated and the identified, ठीक है। इसमें क्या होगा हमारे पास, इसमें ऑप्शन नंबर ए होगा, ठीक है। ये जेनेटिक मटेरियल होता है, कोई चीज़ होता है कि अगर आप किसी, किसी को एक दूसरे से पहचानते हैं। उसके बाद कह रहा है कि the science of the activity of a person is related to the his environment who said. ये स्टेटमेंट किसने दिया था कि वो आपको इन्वायरमेंट से किसी इंसान को पहचानते हैं, उस स्टेटमेंट को दिया था वुडवर्थ ने। किसने दिया था? वुडवर्थ ने। उसके बाद national plan of physical education 1956 किसके द्वारा प्रसारित किया गया था, ठीक है। तो ये दिया गया था central advisory board of physical education and reflection के है। इसको याद रख लीजिएगा, ये सब चीज़ें बहुत कम की है। उसके बाद आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, सबसे अच्छा तरीका यही है ना। National plan of physical education 1956 developed by, तो ये यहाँ पर सेंट्रल एजुकेशन एडवाइजरी बोर्ड हुआ था। उसके बाद है जिस किस देश के अंदर पोक स्कूल शारीरिक शिक्षा के नए विचार लाने के लेने के लिए जाना जाता है, कौन सा स्कूल था? डेनमार्क में ये होता है। उसके बाद आगे चला जाए, निम्नलिखित खेल गतिविधियों को किसको मदर स्पोर्ट की संज्ञा दी जाती है? मदर स्पोर्ट की संज्ञा किसमें दी जाती है? तो उसको हम लोग देते हैं हेटिंग को, ठीक है, हंटिंग को। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, आमतौर पर जो निश्चित सामान्य उद्देश्य लक्ष्य को प्राप्ति की दिशा में अग्रणी होती हैं उनको किस नाम से जाना जाता है? इसमें देखें ऑप्शन नंबर बी ऑब्जेक्टिव, किस नाम से जाना जाता है? ऑब्जेक्टिव के नाम से। उसके बाद है हाल ही के समय में किसके द्वारा शारीरिक शिक्षा को एक नया रूप दिया गया है अभी अभी जल्द की टाइम में, तो इसको ओलंपिक गोल्ड की भूख, क्योंकि हर आदमी क्या चाहता है, वो ओलंपिक चाहता है, हर कंट्री चाहती है ओलंपिक, तो ओलंपिक के लिए इंसान खेलता है, शरीर जो physical education होती है उस पर काम करता है। उसके बाद अगला हम लोग अगला देखें, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसको विरा विरासत के विषय के रूप में देखा जाता है? कौन सा विरासत होती है जो हम लोग कहते हैं कि मैटर ऑफ द हेरिटेज, ठीक है ना। उसमें देखा जाए तो उसमें हमारे पास होता है व्यक्तिगत विशेषताएं, पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक। उसके बाद आगे देखा जाए मनुष्य का हृदय का आकार लगभग होता है, उसका आकार कितना बड़ा होता है, आम आदमी के बंद मुट्ठी के बराबर होता है। उसके बाद आगे चला जाए, आगे देखा जाएगा क्वेश्चन को, the format of the main formal education of physical education should be made by keeping in the mind, इसका ऑप्शन नंबर बी होगा on the sport and game. उसके अगला क्वेश्चन जाता है which on the following is the main element of the process of the socialization, यानी सोशलाइजेशन के कौन कौन से मेन पार्ट होते हैं, तो increase the social contact among the people, यानी कि जो लोग हैं वो आपस में मिलते जुलते रहेंगे तो उसमें सोशल जो एलिमेंट होंगे, जो सोशलिटी होगी आपस में, सोशलाइजेशन होगा, वो इंक्रीज़ करेगा। उसके बाद कह रहा है कि राजकुमारी अमृत कौर कोचिंग स्कीम 1953 को वापस लेने के कारण था, क्योंकि जो राजकुमारी स्कीम थी उसको कब क्यों वापस लिया गया है, उसमें सबसे बड़ा था कि वो राष्ट्रीय खेल की संस्था पटियाला को मिल गई थी, ठीक है ना। उसके बाद है कि मनुष्य का विकास जाइगोट से शुरू होता है, जिसको आगे नाम दिया जाता है, उसको क्या नाम दिया जाता है, उसको दिया जाता है फर्टिलाइज्ड एग। क्या दिया जाता है, फर्टिलाइज्ड एग। उसके बाद आगे है कि निम्नलिखित निम्नलिखित पहलुओं में से कौन सा पहलू शारीरिक शिक्षा के समीकरण बनाने में कोई महत्व नहीं रखता है, जब बच्चा सत्रह साल की उम्र को पार कर जाता है, ठीक है ना। तो उसमें होता है ऊंचाई यानी हाइट बेसिकली होती है। उसके जीवन की गुणवत्ता सीधे रूप से संबंधित होती है, जो जो किसी भी इंसान की quality of quality of life is directly related to किससे होती है, व्यक्ति के स्वयं और स्वास्थ्य की स्थिति से। उसके बाद आगे हम लोग देखें, इसमें क्वेश्चन कुछ देख लीजिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। उसके बाद देखिए में से किस अवस्था को हमारी पल्स दर सबसे कम पाई जाती है, यानी जो पल्स रेट होता है वो सबसे कम होती है, वो होती है सोने, यानी जब आप सोते हैं तो आपकी पल्स रेट क्या होता है, वह सबसे कम होता है, ठीक है। उसके बाद आगे चला जाए, इसमें इनमें से किसको एरोबिक नहीं मानते हैं, ठीक है, जो एरोबिक और नॉन एरोबिक कंडीशन होती है उसको किसको नहीं मानते हैं, तो उसमें हमारे पास होता है योग एक्सरसाइज को, उसको हम लोग एन एरोबिक, क्योंकि उसमें सांस रोक के हम लोग काम करते हैं। उसके बाद है आजकल राष्ट्रीय कोचिंग स्कीम परोक्ष स्पष्ट रूप से नियंत्रित की जाती है, जो रा, राष्ट्रीय कोचिंग होती है उसको किसके द्वारा करते हैं, तो भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा। उसके बाद उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारे पास है, बच्चे की वृद्धि और विकास को अवरोध करने के सबसे गंभीर खतरा होता है, ठीक है ना, इसको सबसे गंभीर खतरा होता है वो कुपोषण से होता है, यानी कि जो खाने पीने की वजह वजह से कोई दिक्कत हो जाती है उसकी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, जिन मांसपेशियों का निर्माण एनएरोबिक व्यायाम से होता है उनमें अधिक मात्रा में तैयार होता है। कर in the muscles which are formed by the anaerobic exercise a large amount of, उसमें लार्ज अमाउंट में क्या होता है, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है, इसीलिए देखो जो जो योगा वगैरह करते हैं वो सांस को नहीं लेते हैं, वो सांस को अपनी रोक के योगा करते हैं, ठीक है ना। इसमें आता है एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ। उसके बाद है नेशनल डिसिप्लिन स्कीम का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है, ठीक है ना, the birth of national discipline scheme, उसको हम लोग कहाँ पे मानते हैं, उसको मानते हैं कस्तूरबा निकेतन, लाजपत नगर, नई दिल्ली। कस्तूरबा गांधी के मैं समझ लीजिए उसके नाम पे है, तो गांधी जी बड़े डिसिप्लिन आदमी थे, गांधी जी कभी डिसिप्लिन के साथ खिलवाड़ नहीं करते थे आप लोगों के साथ, जैसे आप लोग बिना डिसिप्लिन के रहते हैं, है ना। उसके बाद है कि प्रयास और त्रुटि, ट्रायल एंड एरर लर्निंग को किस किस नाम से जाना जाता है, तो देखिए यहाँ पे आप खुद निकाल सकते हैं किस तरीके से निकालता है। स्वयं सीखना है भाई, आप अगर खुद ट्राई करेंगे गलत होगा फिर उसे सीखेंगे तो उसके बाद अगली बार वो गलती नहीं करेंगे, उसको बोलते हैं सेल्फ लर्निंग। उसके बाद आगे देखा जाए इनमें से किसको, किस विज्ञान को law of use and disuse कहा जाता है, किसको आप law of use and disuse बोलेंगे, उसके बारे में हम लोग है उसको हम लोग बोलते हैं बायोलॉजी को, law of use and disuse. उसके बाद है ओम ओमोमॉर्फ, ठीक है, the type of person is called the homomorph. किस आदमी, किस टाइप के पर्सन को बोला जाता है, उस बोला जाता है पेट पार्ट, पोट पेट आकार, ठीक है ना, पोट बेली शेप। उसके बाद है प्राचीन ओलंपिक खेलों पर रोमन सम्राट थियोडोसियस ने कब प्रतिबंधित लगाया था, यानी कि कब ये जो हुआ था वो उसको बैन किया गया था, उसको किया गया था थ्री नाइन्टी थ्री ए डी में। उसके बाद है इस्तांबुल में 2020 में ग्रीष्म गर्मी के दिनों में जो ओलंपिक खेलों की मेज़बानी खो दी थी, कथित तौर पे इसके पीछे मुख्य क्या कारण था, उसके पीछे कारण क्या था, उसके पीछे हमारे पास है ऑप्शन नंबर देखा जाए इसमें तो ऑप्शन नंबर ए में क्या क्या है हमारे पास, सेकंड और फोर्थ, उन उनके अधिकारियों के द्वारा ख़राब प्रस्तुति। उसके बाद था हमारे पास उच्च स्तर पर सुविधाओं की ज़रूरत को प्रदान करने की योग्यता। देखिए अगर इसमें ऑप्शन में ये भी मिल जाए कि उसमें आ, कुछ फ्रॉड हुआ था तो वो भी आ, क्योंकि आप कभी भी ओलंपिक में अगर कभी भी फ्रॉड होता है ओलंपिक को लेने में या फीफा को लेने में तो उसमें आपको ये चीज़ ध्यान वो तुरंत कैंसिल हो जाता है। उसके बाद आगे चला जाए, कौन से ओलंपिक खेल पहली बार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर टेलीविज़न प्रसारित किए थे, तो टेलीविज़न में हमारे पास कौन सा हुआ था, 1964 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, ठीक है। उसके बाद है कि 2016 रियो में री, रियो की जो गर्मी में ओलंपिक खेल महिला बैडमिंटन सिंगल इवेंट में पहले चार स्थान पर पाने वाले खिलाड़ियों को क्रमानुसार कौन कौन से थे, तो पहले चार में कौन कौन से थे उसमें देखा जाए तो हमारे पास पहले नंबर पर थी कैरोलिना, उसके बाद थी पुरुषल वेंकटेश सिंधु, उसके बाद तीस, उसके बाद हमारे पास थे नोजोमी ओकारा, उसके बाद थी लिजोरी। ये चार थे, यानी कि पहले नंबर पे ये थी, दूसरे पे हमारे पास ये थी, तीसरे पे ये थी और चौथे पे ये थी। तो इस तरीके से हमारे पास है। उसके बाद है कि 2018 में शीतकालीन ओलंपिक खेलों को मोटो क्या था, उसका यानी कि मेन जो मोटो था वो क्या था, तो उसमें हम लोग देखें उसमें हमारे पास है पैशन कंडक्ट, ठीक है। उसके बाद है पैशन कनेक्टेड हो गया। उसके बाद है कि समाजशास्त्र के अनुसार शारीरिक शिक्षा एक है। समाज according to sociologist physical education क्या होती है, Physical Education उनके अकॉर्डिंग एक वैल्यू बेस्ड एजुकेशन होती है जिसको लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये हमारे पास ये यूनिट नंबर वन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आपको इस क्वेश्चन को देख इस क्वेश्चन को देख लीजिए, उसके बाद आप उसको तैयार कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी ही दूसरी यूनिट के साथ, तब तक आप लोग पढ़ते रहें। Thank you for watching.